आज की तारीख में डॉकर और कुबरनेटीज जैसी टेक्नोलॉजीज ने डेवलपर्स के लिए ऐप्स को डिप्लॉय करना बहुत आसान बना दिया है, तो दुनिया जानती है। आज मैं आप लोगों को एक इसी जगत के टूल के बारे में बताना चाहूंगा जिसका नाम है याच। इससे आप लोग बहुत अच्छी तरह से अपने डॉकर कंटेनर्स मैनेज कर सकते हो और सिंगल क्लिक पर आप लोग अपनी ऐप्स को स्पिन कर सकते हो। एक ट्रेडिशनल जो तरीका होता है ऐप्स को डिप्लॉय करने का वो ये होता है कि आप सबसे पहले एक अपना सर्वर बनाते हो। सर्वर बनाने के बाद आप उसके अंदर सारी स्क्रिप्ट्स वगैरह रन करते हो, सारी प्री रिक्विजिट्स ऐप्स जो है वो सारी डालते हो और एक बार वो सारी ऐप्स डल जाती हैं उसके बाद आप अपनी मेन ऐप डालते हो जो कि आपका एंड गोल होता है। डॉकर की मदद से ये होता है कि आप डॉकर में सारी की सारी चीज़ें ऑटोमेट कर सकते हो और ऑटोमेट करने के बाद आपकी डायरेक्टली जो ऐप थी वो इंस्टॉल हो जाती है। याच इस चीज़ को बहुत ईजी बना देता है, आपके कंटेनर्स को मैनेज करना बहुत ईजी बना देता है, एक बहुत ही खूबसूरत सा जी यू आई आप लोगों को देता है। ये सब चीज़ आप लोगों को मैं बताने वाला हूँ। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में and let's get started. So guys, मैं आ चुका हूँ अपनी कंप्यूटर स्क्रीन के अंदर, जैसे कि आप लोग देख सकते हो, और मैं क्रिएट पर क्लिक करूंगा। इसके बाद क्रिएट Linode पर क्लिक करूंगा। अगर आप लोग फॉलो अलोंग करना चाहते हैं फॉर फ्री तो 60 दिन के लिए अगर आप नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरा जो लिंक है उस पर क्लिक करके साइन अप करते हैं तो 60 दिन के लिए आप लोगों को Linode देता है 100 क्रेडिट, जिसको आप ये सारी चीज़ें करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। ट्राई आउट करने के लिए बेस्ट है यार। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मार्केट प्लेस पे जाऊँगा और यहाँ पर याच लिखूँगा, याच, और याच को सेलेक्ट करके यहाँ पर मेरा जो सेव्ड पासवर्ड है उसी को मैं यूज़ करूँगा। Admin at Yacht dot local Yacht का ईमेल होने वाला है। अब इसके बाद आप यहाँ पर याच का थीम वगैरह जो है वो यूज़ कर सकते हो। मैं यहाँ पर डेबियन 11 में या फिर उबंटू 22 में इसको बनाऊँगा और आप कुछ भी यूज़ कर सकते हो। वैसे जो आपका नियरेस्ट रीजन है उसमें आप लोग सेलेक्ट करो, आ, मतलब अपना रीजन वो सेलेक्ट करो जो कि आप जहाँ के सबसे पास हो। और फाइनली मैं डेडिकेटेड चार जी बी करके इसमें रूट पासवर्ड डाल के और इसको प्रोविज़न होने के लिए डाल देता हूँ। अब क्या होता है कि जब हम इसको प्रोविज़न होने के लिए डालते हैं ना, इस हिसाब से ये थोड़ा टाइम लेता है, ठीक है, और टाइम काफ़ी ले लेता है। मैं तो कहूँगा कि यार आप कम से कम जो है 10-20 मिनट वेट करो इसके प्रोविज़न होने का, और एक बार प्रोविज़न ये हो जाता है उसके बाद इसको अच्छे से आप लोग यूज़ करो। बहुत सारे लोग जल्दबाजी करते हैं, उससे क्या होता है यहाँ तो याच अच्छे से इंस्टॉल नहीं होता। अभी देखो यहाँ पर प्रोविजनिंग लिख के आ रहा है, अभी ये रनिंग लिख कर आ जाएगा। तो रनिंग जब लिख कर आता है तो उसका मतलब ये नहीं है कि ये रन होना स्टार्ट हो जाएगा, ऐसा नहीं है। रनिंग लिख कर अगर आ रहा है तो इसका मतलब ये है कि आपकी जो ड्रॉपलेट है या फिर Linode में इसको Linode कहते हैं, जो आपका Linode है वो आपका स्टार्ट हो गया है, ठीक है। अब इसमें याच इंस्टॉल किया जाएगा तो वो आप लिश कंसोल में देख सकते हो प्रोग्रेस। सारी चीज़ें ऑटोमेटिक है, आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप लिश कंसोल में देख सकते हो कि किस तरह से आपकी क्या चीज़ इंस्टॉल हो रही है। अभी देखो your Linode isn't running, क्योंकि अभी प्रोविजन हो रहा है, अभी आपकी मशीन बनाई जा रही है। तो ये ये पूरी प्रोसेस टाइम लेती है, इसको आप टाइम दे दो इसका, और जैसे ही आप इसको टाइम दे दोगे ये ऑटोमेटिक हो जाएगा। देखो अभी बूटिंग लिख कर आ रहा है, बूट हो रही है मशीन, फिर रनिंग लिख कर आएगा। इसका मतलब ये नहीं कि याच चालू हो चुका है, याच चालू होने में टाइम लगेगा। याच आपका तब चालू होगा जब याच इंस्टॉल हो जाएगा, इंस्टॉलेशन में भी टाइम लगेगा। तो मैं अभी इस सारी प्रोसेस के कंप्लीट होने का इंतजार करता हूँ और फिर वापस आता हूँ। सो अब आप लोगों ने करना क्या है कि जो हमने अभी ये Linode सर्वर प्रोविजन किया था याच के साथ, अब आपने करना क्या है कि ये आईपी एड्रेस पे जाना है, लेकिन आपने कोलन 8000 लगा देना है। अब देखो मेरी आईपी एड्रेस यहाँ पर 139, ये 211 पे फिनिश हो रहा है, तो मैंने इस पर कोलन 8000 लगा दिया। अब ईमेल अगर आपने चेंज नहीं किया है तो admin at Yacht dot local, ठीक है, Y A C T H, C T H dot local, ठीक है, सी एच टी, सॉरी यार क्या कर रहा हूँ मैं, याच डॉट लोकल, ठीक है। और पासवर्ड जो है वो मैंने अपना कॉपी कर रखा है, ये वही पासवर्ड है जो कि हमने स्टार्टिंग में दिया था आ, बनाते वक्त, ठीक है। तो मैं लॉगिन करूँगा और मैं लॉगिन हो चुका हूँ और मैं इसको सेव भी कर लूँगा पासवर्ड को, ठीक है। तो आप देख सकते हो एक बहुत ही प्यारा सा डैशबोर्ड हमको देखने को मिला है। अब आप लोग क्या करो, यहाँ टेम्पलेट्स में जाओ और टेम्पलेट्स में जाकर ये कह रहा है कि no templates added, add one to view information and launch apps. तो मैं यहाँ पर ऐड पर क्लिक करूँगा और ये मुझे एक यूआरएल दे रहा है, ठीक है। तो आपने करना क्या है कि ये यूआरएल यहाँ डालना है और यहाँ पर मैं टेम्पलेट्स कर देता हूँ इसको और मैं यहाँ पर सबमिट कर दूँगा इसको, ठीक है। जैसे ही मैं सबमिट करूँगा आप यहाँ पर देख सकते हो कि मुझे टेम्पलेट्स मिल गया है। यहाँ पर अब मैं क्लिक करूँगा जैसे इस टेम्पलेट्स में तो बहुत सारी ऐप्स दिखाएगा मुझे जो मैं इंस्टॉल कर सकता हूँ सिंगल क्लिक पर, ठीक है। तो आप चाहो तो ये इंस्टॉल कर सकते हो, आप कोड सर्वर यहाँ पर डिप्लॉय पे क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हो। मैं कंटिन्यू पे जाऊँगा और फिर इसके बाद यहाँ कंटिन्यू पे जाऊँगा, कंटिन्यू पे जाऊँगा, डिप्लॉय पर क्लिक करूँगा बिना कुछ ज़्यादा सोचे समझे। और आप देख सकते हो ये जो है डिप्लॉय हो जाएगा। ये कह रहा है इंटरनल सर्वर एरर अनडिफाइंड। मैं देखता हूँ क्या इशू आ रहा है। मैं यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करूँगा। इनफैक्ट नेटवर्क को ना ब्रिज कर देना, ठीक है, और कंटिन्यू करना, कंटिन्यू करना, डिप्लॉय करना। और ये दोबारा से इंटरनल सर्वर एरर दिखा रहा है। मैं देखता हूँ क्या इशू आ रहा है। मैं क्या करूँगा ना, यहाँ पर सारे इन्वायरमेंट वेरिएबल्स जो है ना ये हटा दूंगा, ठीक है, और इन इन्वायरमेंट वेरिएबल्स को हटा के डिप्लॉय करूँगा। और अब मैं डिप्लॉय करूँगा तो ये शायद डिप्लॉय हो जाएगा। तो मैं वेट कर रहा हूँ इसके डिप्लॉय होने का। अब मुझे एरर नहीं आया। अब मैंने यहाँ पर सर्च किया तो मुझे एक सॉल्यूशन मिला कि सारे इन्वायरमेंट वेरिएबल्स हटा दो, बट that's fine यार। मैं यहाँ पर इसका वेट कर रहा हूँ अभी इंस्टॉल होने का, और ये जैसे इंस्टॉल हो जाएगा मैं वापस आता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये गेटिंग ऐप्स यानी कि ऐप्स सारी डिस्प्ले करने की कोशिश कर रहा है। अभी देखो कोड सर्वर मैंने यहाँ पर यू इंस्टॉल किया हुआ है, तो ये देखो यहाँ पर मैं कोड सर्वर अपना लॉन्च कर पा रहा हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पर ट्रस्ट करूँगा, यस I trust, और मान लो मैं यहाँ पर एक मेन डॉट पी वाई बनाकर एक Python प्रोग्राम भी लिख लेता हूँ, ठीक है। और मैं मान लो लिखता हूँ import O S print O S dot list D I R. वाह यार मज़ा आ रहा है यार। अब मैं एक एक्सटेंशन भी इंस्टॉल करूँगा कोड रनर, ठीक है। मतलब बस कुल मिलाकर बात यह है कि आ, बिल्कुल जैसे मैं अपना वी एस कोड चलाता हूँ वैसे ही चलाने की कोशिश कर रहा हूँ। और यार पता है मज़ा आता है यार ये सब करने में, पता नहीं क्यों बहुत मज़ा आता है। और यार इसी का लिंक अपने दोस्तों को भेज दो, ठीक है। और आप यहाँ पर देख रहे हो कह रहा है Python not found, तो शायद मुझे Python इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो मैं एक काम करता हूँ, इस डॉकर में Python इंस्टॉल करता हूँ। इंस्टॉल डॉकर में python इंस्टॉल करता हूँ actually sudo apt install Python ठीक है। शायद अब इंस्टॉल हो जाए python. क्या हो रहा है इंस्टॉल python? स्यूडो पासवर्ड मांग रहा है इसका, शायद पासवर्ड मुझे याद हो, शायद याद ना हो, नहीं पासवर्ड गलत हो गया। तो यार python इसको इंस्टॉल करने के लिए फिगर आउट करना पड़ेगा कैसे करना है, बट that's fine यार, ठीक है। अभी के लिए जो है ऐसे ही काम चलाते हैं, ठीक है। python इसमें इंस्टॉल नहीं है अभी। और मैं एक बात आपको यहाँ पर बताता हूँ कि जो कंटेनर्स होते हैं वो डिलीट होते रहते हैं और स्पिन अप होते रहते हैं, तो ऐसे python इंस्टॉल करना ठीक भी नहीं रहेगा इसमें, ठीक है। तो आप क्या कर सकते हो कि यहाँ पर या तो पोर्ट फॉरवर्डिंग वगैरह कर सकते हो या फिर इसको रिमोटली कनेक्ट कर सकते हो किसी भी इंस्टेंस से, तो वो आप देख लेना कैसे करोगे, ठीक है। But this is how you can actually install V S code, ठीक है। और देखते हैं कुछ और इंस्टॉल करने लायक अगर मुझे दिखेगा तो वो भी करूँगा मैं। और uh, मैं यहाँ पर आऊँगा टेम्पलेट्स में, टेम्पलेट्स पर क्लिक करूँगा और देखते हैं यार कुछ और मज़ेदार सी चीज़ जिसको यार एक्चुअल में गुआकामोली कर सकते हो आप सब लोग इंस्टॉल। गुआकामोली पे एक और वीडियो बना रखा है मैंने, वो देख लेना अगर आप चाहो तो। अभी के लिए लिब्रे स्पीड करते हैं इंस्टॉल, ठीक है। तो मैं यहाँ पर कंटिन्यू करूँगा, इसको कंटिन्यू करूँगा, दोबारा से कंटिन्यू करूँगा, इसको डिप्लॉय कर दूँगा, ठीक है। तो डिप्लॉय करने के बाद आप देखना यहाँ पर कि मैं एक्चुअल में स्पीड टेस्ट कर पाऊँगा, तो ये ना मेरे होम पेज पर आ जाएगा। अब आप देखो यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा, जैसे ही लिब्रे स्पीड ये आ चुका है, इंस्टॉल हो चुका है। मैं स्टार्ट करूँगा और ये मेरी जो स्पीड है उसको टेस्ट करेगा, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो ये मेरा जो एक्चुअल इंटरनेट है, मतलब इस क्लाउड का इंटरनेट नहीं, मेरा इंटरनेट ये टेस्ट कर रहा है। ठीक ठाक आ रही है स्पीड, एक्चुअली दूर रखा हुआ है वाईफाई यार, रीज़न ये भी है। और फिर 2.5 गीगा हर्ट्ज़ वाला यूज़ कर रहा हूँ मैं, ठीक है, तो उससे भी है 2.5 गीगा हर्ट्ज़ नहीं, सॉरी 2.5 जी, ठीक है। दो दो बैंड्स होते हैं, डुअल बैंड राउटर मेरे पास है एक, बट मैंने यहाँ पर भी यूज़ नहीं कर रहा हूँ डुअल बैंड राउटर, ठीक है। तो ये मेरा इंटरनेट स्पीड इसने मुझे बता दिया। तो आप लोग क्या करना अभी कि इस वीडियो के बाद और कुछ टेम्पलेट्स इंस्टॉल करके देखना और आप लोग देखना कि क्या क्या चीज़ें और आप कर सकते हो इससे। अब मैं आप लोग को ये बता देता हूँ कि किस तरह से आप लोग इसको जो है स्टॉप कर सकते हो कंटेनर को। तो आप डैशबोर्ड पे जाओगे तो ये आपको ये भी बता रहा है कि कितना सीपीयू यूसेज ले रहा है, कितना मेमोरी यूसेज, क्या चीज़ ले रही है। बहुत छोटा सा हमने इंस्टेंस बनाया था यार, हम चाहे तो एक बड़ी मशीन पर काफ़ी चीज़ें भी कर सकते हैं। इसी का एक ऑल्टरनेटिव होता है पोर्ट ट्रेनर, ठीक है, port trainer, port trainer, port trainer, ठीक है। और पोर्ट ट्रेनर डॉट आई ओ पे जाके आप देख सकते हो और इसकी भी डॉक्यूमेंटेशन को आप देख सकते हो, Y A T C H और सी एच टी आर। मैं क्या कर रहा हूँ ये ना स्पेलिंग पता नहीं क्यों मैं गलती कर रहा हूँ। और मैं यहाँ पर लिखूँगा इसका डॉक्स, और जैसे मैं इसकी डॉक्स पे जाऊँगा, याच के डॉक्स, याच डॉक्स डॉकर भी लिख देता हूँ, याच डॉट एस एच। देखो ये इसका होम पेज है, आप यहाँ पर इसकी डॉक्यूमेंटेशन पे जाकर इसके बारे में काफ़ी चीज़ें पढ़ सकते हो, बहुत चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। तो अगर आप यहाँ पर डाइव डीप करना चाहते हो तो कर सकते हो, ठीक है। अब अगर आप स्टॉप करना चाहते हो किसी भी कंटेनर वगैरह को तो आप टेम्पलेट्स पर जाओ, यहाँ पर सॉरी applications पर जाओ। यहाँ पर मान लो मैं चाहता हूँ लिब्रे स्पीड फालतू की ये ले रहा है मेरी इस मशीन की स्पीड ले रहा है और इस मशीन में फालतू में आ, ये कर रहा है, मेमोरी ले रहा है और रिसोर्सेज ले रहा है, तो मैं स्टॉप करूँगा इसको। और थोड़ा टाइम लग लेता है ये स्टॉप होने में। अब देखो ये स्टॉप हो गया है शायद, मैं किल कर दूंगा इसको और ये कह रहा है कि भाई किल नहीं कर सकती क्योंकि ऑलरेडी ये रन ही नहीं हो रहा है, तो किल क्या कर रहे हो। फिर मैं इसको रिमूव कर सकता हूँ, इस तरह से डिलीट कर सकता हूँ, डिलीट हो गया। याच को मत कर देना डिलीट। कोड सर्वर को भी मैं इसी तरह से किल कर सकता हूँ, ठीक है, स्टॉप कर सकता हूँ, रिमूव कर सकता हूँ, ये भी रिमूव हो जाएगा, ठीक है। और इसके बाद मैं फिर इसमें और ऐप्स, मतलब वैसे भी कर सकता हूँ और ऐप्स इंस्टॉल, बट क्योंकि मेरा ये सर्वर बहुत छोटा है, इसमें ज़्यादा रैम वगैरह नहीं है, इसलिए। अब आप चाहो तो यहाँ पर क्लिक करके अपने हिसाब से इमेज वगैरह कस्टम इमेज भी दे सकते हो, और फ्रॉम टेम्पलेट आप यहाँ पे जाके भी इंस्टॉल कर सकते हो, ठीक है। तो वो आपके ऊपर है, आप डॉकर हब से भी ला सकते हो इमेज को और उसके बाद वहाँ से इंस्टॉल कर सकते हो। तो कुल मिलाकर एक काफ़ी बढ़िया सिंगल क्लिक चीज़ है ये। और कुल मिला के बात यह है कि कभी-कभी चीज़ें हम लोग ट्राई आउट करना चाहते हैं तो हम नहीं चाहते कि इंस्टॉलेशन के झंझट में पड़े, हम चाहते हैं कि यार हम, हमें ऐप डिप्लॉय होकर मिल जाए, ठीक है। तो इस तरह से जो है आप लोग इसको इंस्टॉल वगैरह कर सकते हो और इसको यूज़ कर सकते हो। आपको कैसा लगा आप लोग मुझे ज़रूर बताना। और उसी के साथ साथ अगर आप Linode के मेरे और भी वीडियोस देखना चाहते हो तो आप सर्च कर सकते हो यूट्यूब पर CodeWithHarry Linode करके, और मेरे Linode के बहुत सारे वीडियोस मैंने बना रखे हैं इस तरह के, जिसमें Linode का यूज़ करके काफ़ी फ़न चीज़ें हमने की हुई हैं। जैसे गुआकामोली पे बनाया हुआ है मैंने, आपको क्लाउडरॉन के बारे में बताया हुआ है मैंने, आपको और भी बहुत सारी चीज़ें वीपीएन के बारे में ओपन वीपीएन इंस्टॉल करके बताया हुआ है, तो वो सारी वीडियोस भी आप चेकआउट कर सकते हो। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys, thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.